दोस्तों, आपके स्मार्टफोन में जो भी battery लग रही है वो आपको शायद दो तीन दिन में चार्ज करनी पड़ती होगी। आपके घर में जो घड़ियां हैं वो महीने भर में, साल भर में आपको battery चेंज करनी पड़ती होगी। क्या होगा अगर मैं आपसे कहूं कि china ऐसी battery पर काम कर रहा है जो 50 साल तक डिस्चार्ज होगी ही नहीं, यानी कि उसको एक बार चार्ज कर दिया जाए और वो 50 साल तक नॉन स्टॉप चलती रहेगी। जरा सोचिए, ये battery अगर मोबाइल फोनों में इस्तेमाल होने लगी, रोबोटिक्स में इस्तेमाल होने लगी, एआई में इस्तेमाल होने लगी, तो फिर क्या होगा? और ऐसी कोई भी कंट्री नहीं है जो अब इस चीज को अचीव कर पाई हो। china अपने फाइव ईयर प्लान में ये चीज लाना चाहता है और 2025 तक वो इसे अचीव कर लेगा। china की एक कंपनी है जिसका नाम है betavolt, जिसने 63 isotopes को एक मॉड्यूल में कुछ इस तरह से स्क्यूज किया है, स्क्वीज किया है, स्क्वीज नहीं, <laughs> स्क्वीज नहीं, <laughs> जो भी किया, तो उसने एक ऐसी battery बना दी है जो 15 मिलीमीटर, बहुत छोटी एक battery है, इतनी सी, लगभग पाँच का सिक्का जो होता है ना हमारा, उसके बराबर एक battery बनाई है छोटी, जो कि 3 वोल्ट की है और 100 microwatts की है, यानी कि ये पावर बहुत ही कम है। अब आपने समझ ही लिया होगा जब मैंने isotopes कहा, जी हाँ दोस्तों, ये एक nuclear battery है। china बहुत पहले से रिसर्च कर रहा है कि वो न्यूक्लियर पावर को एकदम छोटा कर दे और उसे छोटी battery में इस्तेमाल करे। इसके isotopes डीके होते रहते हैं, यानी कि इसमें कुछ ऐसा रिएक्शन या कुछ होता रहता है जो कंटिन्यूसली होता रहता है, और उस एनर्जी को ये लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी, बिजली में कन्वर्ट करके इस्तेमाल करना चाहते हैं। और ये betavolt कंपनी कुछ यही कर रही है। इनका ये कहना है कि इसमें जो रेडियो एक्टिव मटेरियल इस्तेमाल हो रहा है वो इंसानों के लिए कोई भी डेंजर पोजेस नहीं करता। जब भी न्यूक्लियर का हम नाम सुनते हैं तो ये सुनते हैं कि रेडिएशन लग जाएगी, और ये बात बिल्कुल सही है। रेडिएशंस के साथ खिलवाड़ करना और न्यूक्लियर चीज़ों के साथ खिलवाड़ करना कोई बच्चों का खेल नहीं है, और ये बहुत ही खतरनाक चीज़ है। आपको पता होगा दुनिया में बहुत सारी न्यूक्लियर तबाही हुई है, एक्सीडेंट्स हुए हैं जहाँ पर आज भी वो जगह रहने लायक नहीं है क्योंकि यहाँ पर रेडिएशंस फैल गई। बड़ी खतरनाक चीज़ है और इससे तो पंगा लेना बहुत ही मुश्किल में डाल सकता है किसी को भी, राइट। अब ऐसी टेक्नोलॉजी को battery के लिए इस्तेमाल करना, खैर मैं आपको बता दूं कि जितने भी रेडियो एक्टिव मटेरियल होते हैं वो सब डेंजर डेंजर प्रोसेस नहीं करते। जैसे कि रेडियम होता है, स्टिकर होते हैं ना जो लाइट में चार्ज होते हैं और अंधेरे में वो हरे हरे चमकते हैं, वो भी रेडियो एक्टिव होता है, लेकिन इंसानों को कोई डेंजर नहीं होता है उससे। बट china कर रहा है, हम कुछ नहीं कह सकते दोस्तों। china का ये कहना है कि इस battery को ऐसे मेडिकल इक्विपमेंट में इस्तेमाल किया जा सकता है जिसमें बार बार battery बदलना काफ़ी रिस्की हो सकता है, जैसे कि पेसमेकर। ये एक ऐसा डिवाइस होता है जो दिल में लगता है, यहाँ लगता है चेस्ट में, और वो दिल की धड़कन को रेगुलेट करता है। अब ऐसा कोई डिवाइस है जिसकी battery 50 साल चलती है तो वो बिल्कुल ही बढ़िया हो जाएगा। 2025 तक ये लोग एक वॉट तक की पावर अचीव करने की सोच रहे हैं इस betavolt से। अब क्या है कि जब न्यूक्लियर कोई चीज़ बनती है तो उसमें अगर बाहर से कोई प्रेशर पड़े या इंपैक्ट पड़े तो वो फट जाएगी, उसके अंदर का निकल जाएगा जो भी है।
तो इस चीज़ के लिए इन्होंने थिन लेयर्स, ऐसे वेफर जैसी लेयर बनाई है जिससे वो इम्पैक्ट से भी battery कोई फ़र्क ना पड़े, कोई दिक्कत ना आए और ये battery सेफ एंड सिक्योरली चलती रहे। ये battery टेक्नोलॉजी बहुत ही जल्दी, मतलब 2025 तक तो ये वन वॉट अचीव कर लेंगे, जो कि एक बहुत अच्छा माइलस्टोन है। तो ये फ़ोन में भी आने लगेगी। तो ऐसे फ़ोन आएंगे china के जिन्हें आपको रिचार्ज नहीं करना पड़ेगा भाई। फ़ोन आया, चलाओ, चलाते रहो, चलाते ही रहो। इनका ये कहना है कि जब 50 साल पूरे हो जाएंगे तो ये जो isotopes हैं ये एक copper के आइसोटोप में बदल जाएंगे, जो कि बिल्कुल भी रेडियो एक्टिव नहीं होंगे और ये नेचर में बहुत अच्छे से डिस्पोज हो सकते हैं। यानी कि जब इसकी battery की लाइफ पूरी हो जाएगी तो इसको आम कचरे की तरह फेंका जा सकता है और ये नेचर या ह्यूमंस के लिए कोई भी डेंजर पोजेस नहीं करती। इनके क्लेम से कितने हद तक आप सहमत हो मुझे बताओ, और आपको क्या लगता है कि ये battery आ, क्या फ़ोनों में लगाई जानी चाहिए? इसमें डायमंड भी इस्तेमाल हो रहा है। <laughs> तो देखने में ये बहुत अच्छी चीज़ लग रही है दोस्तों, अगर इसको बहुत एडवांस बनाया जाए और सही में अगर ये न्यूक्लियर डेंजर प्रोसेस नहीं करता लोगों के लिए तो बहुत अच्छी चीज़ हो सकती है। कंप्लीटली बदल जाएगी टेक्नोलॉजी जैसे हम इस्तेमाल करते हैं। अब ये जब मोबाइल फ़ोनों में आएगी तो घर की बिजलियों के लिए भी आ सकेगी और तरह तरह की चीज़ों में इस्तेमाल हो सकेगी, क्योंकि ये नई टेक्नोलॉजी है, इसके साइड इफ़ेक्ट हमें नहीं पता, तो इसमें बहुत ज़्यादा स्टडी की ज़रूरत है। और china तो पहले से ही यार बदनाम है ऐसी टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने में जो फिर पूरी दुनिया को नुकसान पहुंचाती है। china से तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें आई हैं जो नुकसान पहुंचाती हैं। खैर, इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और battery की और टेक्नोलॉजीज़ के बारे में जानना चाहते हैं, पता है दुनिया के अलग अलग कोने में अलग अलग बैटरीज का निर्माण हो रहा है। ग्रेफाइट battery, ये डायमंड battery, ये battery, वो battery, लेकिन ये battery मेरा दिमाग हिला दिया इसने, तो मैंने सोचा इसके ऊपर वीडियो बनाता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन एथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.